Hello friends, welcome to online biology. आज हम करेंगे यूनिट नाइन्थ Biotechnology का chapter eleven, biotechnology principles and processes. तो देखो Biotechnology एक्चुअली में है क्या? हम लोग दही जमाते हैं अपने घर पे, ठीक है, दूध से दही बनाते हैं, ये भी एक तरह से Biotechnology है, लेकिन हम इसे अपने एंसेस्टर्स के टाइम से करते आ रहे हैं, ठीक है। तो वो हमें उसमें कुछ ऐसा नहीं लगता कि कुछ नया है, ठीक है। आजकल जो मॉडर्न Biotechnology जिसे हम कहते हैं, उसमें ये पता लगता है कि हाँ भाई ये चीज़ तो थी नहीं, ये हो गई। तो इस तरह से Biotechnology में क्या होता है एक्चुअली में, इसमें सारा काम जो है वो डीएनए, बेसिकली डीएनए का है, वेक्टर, ठीक है, वेक्टर का है, और होस्ट ऑर्गेनिज्म जिसमें ये बनाया जाता है। इसके अलावा इसमें दो जो हैं वो एंजाइम याद कर लेना, जिन एंजाइम्स के नाम हैं, एक तो है डीएनए लाइगेज जो जोड़ने का काम करता है और एक काटने का भी काम करता है, endonuclease, restriction endonuclease, restriction endonuclease. अब ये क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं ये बाद में ध्यान देंगे। और इसको ना मोलिकुलर सीजर भी बोलते हैं, कैची, और डीएनए लाइकेज, लाइकेज को बोलते हैं गम, जो जोड़ती है ना, एडहेसिव, ठीक है वो। तो ये चीज़ बस याद रखनी है इसमें, इन्हीं से सारी चीज़ें आ जाएंगी बस, और कुछ नहीं है इसमें समझने वाला। चलो नेक्स्ट करते हैं, एक साइंटिस्ट के बारे में जान लेते हैं जिनका नाम है हर्बर्ट बोयर। अब नाम सुना सुना सा लग रहा होगा आप लोगों को, ठीक है। कोहन और बोयर ने बड़े एक्सपेरिमेंट करें, सीजर काट के स्टिकी एंड्स वगैरह। इन्होंने एक्चुअली में रेस्ट्रिक्शन एंजाइम पे काम किया है, ई कोलाई पे काम किया है, और इससे ना इन्होंने कुछ ना आ, मतलब बायोजेनेटिकली इम्प्रूव्ड चीज़ें बनाई हैं, ठीक है। उसके लिए ही इन्हें जाना जाता है, उसके लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार भी मिला है। इनके जो साथ में जो काम करते थे उनका कोहेन, कोहेन और इन दोनों ने मिलकर जो देखो बैक्टीरिया होता है ना, ये बैक्टीरिया, इसमें क्रोमोसोमल डीएनए होता है, एक छोटा सा होता है इसमें प्लाज्मिड, इसको निकालो ना निकालो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। इसका कोई रोल नहीं होता है, इसका बेसिकली जो नो नॉन रोल है इसका जाना हुआ भी नहीं है अभी तक। तो इस प्लाज्मिड में ना इन्होंने जीन्स इंटरफेरेंस कर दिया, मतलब Recombinant डीएनए बना लिया, और फिर इसके थ्रू दूसरे ऑर्गेनिज्म में इसमें वेक्टर की तरह करा के और दूसरे ऑर्गेनिज्म में डाल दिया। इससे इन्होंने बायोजेनेटिकली मॉडिफाई जो है ऑर्गेनिज्म बनाए और वो जो है मेडिकली चीज़ों के लिए हेल्पफुल आज साबित हो रहे हैं, ठीक है। और बेसिकली इनका एक्सपेरिमेंट किस पे था, ई कोलाई पे और किस पे, डीएनए स्ट्रैंड, ठीक है। और मोलिकुलर सीजर वगैरह ये याद रखनी है, मैंने अभी आपको पहले ही बताया ना। अब चैप्टर स्टार्ट करते हैं, Biotechnology प्रिंसिपल एंड प्रोसेसेस। इसमें हम क्या क्या पढ़ेंगे, इसमें हम पढ़ेंगे प्रिंसिपल्स ऑफ Biotechnology, Biotechnology के प्रिंसिपल्स क्या क्या हैं, टूल्स क्या क्या यूज करते हैं Recombinant डीएनए technology में, ठीक है। दो मैंने दो मैंने आपको बता चुके हैं ना, बड़े इंपॉर्टेंट एंजाइम है और बाकी चीज़ें बताई थी अभी।
Process of recombinant recombinant technology क्या है, ठीक है। तो Biotechnology बेसिकली किससे डील करती है? टेक्निक से। किससे? जो लाइव लाइव ऑर्गेनिज्म और एंजाइम जो है ऑर्गेनिज्म से, उससे प्रोडक्ट प्रोड्यूस करते हैं, उसका प्रोसेस करते हैं और उसको बेनिफिट ऑफ ह्यूमंस के लिए यूज करते हैं। समझ आ गया? यही Biotechnology है जिसमें बेसिकली ये माइक्रो मीडिएटेड है, यानी कि ऐसा नहीं है कि हमने एक चीज़ को उठाया और उसमें डाल दिया, ऐसा नहीं है। माइक्रोब्स होते हैं तो इसके लिए जेनेटिकली जो है बड़े अच्छे इक्विपमेंट चाहिए होते हैं। अब यहाँ पर देखो यूरोपियन फेडरेशन ऑफ Biotechnology जो है उसने Biotechnology की डेफिनेशन दी है, ठीक है। उसने बोला है कि Biotechnology का एक तो ट्रेडिशनल व्यू होता है और एक होता है मॉडर्न मॉडर्न मॉलिक्यूलर Biotechnology, ठीक है। तो मॉडर्न मॉलिक्यूलर Biotechnology क्या है? Integration of natural science and organism cells part thereof and molecular analogue of product and services, ठीक है। नेचुरल साइंस का ऑर्गेनिज्म के साथ काउंटर पार्ट करके इस तरह के मोलिकुलर एनालॉग बनाए जाएँ कि वो प्रोडक्ट जो है हम ह्यूमन की सर्विसेज के लिए यूज हो सके। तो ये सब बताया। ट्रेडिशनल व्यू मैंने आपको बता दिया, जैसे कि दही बनाते हैं हम लोग, ठीक है, पनीर बनाते हैं, ये सारे क्या है ट्रेडिशनल व्यू है Biotechnology के, ठीक है। आप प्रिंसिपल्स पे आते हैं, इसके प्रिंसिपल्स क्या हैं Biotechnology के। तो पहला प्रिंसिपल है जेनेटिक इंजीनियरिंग में यूज होती है Biotechnology. कैसे यूज होती है जेनेटिक इंजीनियरिंग में? देखो जेनेटिक मटेरियल डीएनए और आरएनए आरएनए होता है, तो इनको ऑल्टर करने के लिए, अब आपने सुना होगा कि जब आप दर्जी के पास जाते हो बोलते हो कि आपका सूट या आपके कपड़े ऑल्टर कर दे, तो कटिंग करके और उसको सही से चिपका करके, मतलब सही से सिल करके देता है ना। तो यही जो होता है ना, यही Biotechnology का रूल है। ऑल्टर कट करने के लिए क्या चाहिए होता है? रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस, और उसको पेस्ट करने के लिए क्या चाहिए होता है, सिलाई करने के लिए क्या चाहिए होता है, डीएनए लाइगेज। तो यही दोनों एंजाइम देखो काम करते हैं। इसमें क्या होता है कि ऑल्टर करते हैं डीएनए और आरएनए को और इंट्रोड्यूस कर देते हैं किसमें, होस्ट सेल में, ठीक है, जिससे कि उसका फिनोटाइप जो है चेंज हो जाता है, जो हम रिक्वायर्ड फिनोटाइप है ना वो हो जाता है उसका। बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग में देखो अभी हम पढ़ेंगे भी अगले चैप्टर्स में, जो इंसुलिन थी वो उसको पहले निकालना बड़ा मुश्किल होता था, इंसुलिन को निकालना, है ना। हम जो है कैटल्स और पिग्स के पेनक्रियास से निकालते थे और वो भी हमारे बॉडी में जाके एलर्जी कर देती थी ह्यूमन की बॉडी में जा करके। लेकिन इससे क्या हुआ, डीएनए टेक्नोलॉजी से क्या हुआ, Biotechnology से क्या हुआ कि बैक्टीरिया में ग्रो कर दी इंसुलिन, और वो इंसुलिन ह्यूमन की इंसुलिन थी, जो जीन्स ह्यूमन के अंदर मिलते हैं ना वो वाले जीन्स थे, और उनको करके बैक्टीरिया के अंदर प्रोसेस करके दे दिया हाई लेवल पे, जहाँ पे एलर्जी भी नहीं होती क्योंकि बेसिकली वो ह्यूमन के जीन से ही बनी होती है। तो ये बायो प्रोसेसिंग इंजीनियरिंग में भी हेल्पफुल है। क्या हेल्पफुल है ये? जो maintenance of sterile sterile microbial contaminated free ambiences. देखो डीएनए और आरएनए को तो अल्टर किया ही जाता है, दूसरा जो है चीज़ों को स्टेराइल बनाया जाता है, क्योंकि देखो अगर हम जो कैची वगैरह है या फिर कोई और इंस्ट्रूमेंट है, कुछ भी है, ड्रॉपर है, कुछ भी है, हम इसमें यूज कर रहे हैं, या माइक्रो माइक्रो लेवल पे इंजेक्शंस यूज होते हैं इसमें, अगर हम उन्हें स्टेराइल नहीं करेंगे तो उसके साथ वायरस या बैक्टीरिया कॉन्टामिनेट होकर होस्ट सेल में चला जाएगा। तो जो हम डिज़ायर प्रोडक्ट चाहते हैं वो तो जाएगा नहीं, बल्कि कॉन्टामिनेटेड प्रोडक्ट जाके इसको बीमार कर देगा, तो उससे क्या होगा, हार्म हो जाएगा बेनिफिट की जगह। तो इसलिए उसको स्टेराइल करने की बहुत ज़रूरत है। तो दो इसके प्रिंसिपल है, पहले तो जेनेटिक इंजीनियरिंग की ऑल्टर करना है डीएनए और आरएनए को, दूसरा है बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग की, उसको स्टेराइल करना है, ठीक है। और डिज़ायर्ड माइक्रोब और यूकैरियोटिक सेल्स में ही जाए जो है, हम डिज़ायर्ड ही चले जाएं जीन्स उसमें, अनडिज़ायर्ड ना जाएं। तो ये हैं इसके दो प्रिंसिपल Biotechnology के, कि ऑल्टर करना है, दूसरा उसको माइक्रोबियल फ्री रखना है, कॉन्टामिनेटेड फ्री रखना है, ठीक है। अब देखो करते हैं Recombinant डीएनए। Recombinant डीएनए किसे बोलते हैं? मान लो देखो ये डीएनए है एक, ये डीएनए का पीस है, ठीक है, और ये ऐसी जीन है जो हम चाहते हैं डीएनए के अंदर हो, तो इस पोर्शन को हमने कट कर दिया और इस वाले को यहाँ लिया है, ठीक है। तो ये तो हमने किसी और से डिजायर्ड जीन ली है और ये पहले वाला ही था, ठीक है। तो इसको बोलते हैं पूरे को Recombinant डीएनए, Recombinant डीएनए, ठीक है। अब देखो इसमें क्या होता है, जो टेक्निक होती है इंजीनियरिंग की उसमें क्रिएशन होता है Recombinant डीएनए, यानी पहले हम Recombinant डीएनए बनाते हैं, उसके बाद जीन क्लोनिंग करते हैं। जीन क्लोनिंग का मतलब क्या है कि देखो हमने इसमें तो करा दिया इसको अल्टर, लेकिन इस क्या गारंटी है कि दूसरे के साथ जाके रेप्लिकेट करेगा, तो क्लोनिंग, क्लोन बनाने पड़ते हैं ना इसको, तो क्लोनिंग करेंगे, फिर उसके बाद जो होस्ट सेल होगा उसमें जीन ट्रांसफर कर देंगे। उसके भी कई मेथड अभी हम पढ़ेंगे, ठीक है। अब देखो इसमें क्या होता है कि जीन ऑल्टरेशन कहाँ होता है, डीएनए सीक्वेंस को कहाँ काटा जाता है। तो देखो डीएनए में ना एक सीक्वेंस होता है जिसे हम ओरी बोलते हैं, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। ये अभी हमने पढ़ा था ना, रेप्लिकेशन ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन वाला चैप्टर पढ़ा था ना हमने, मोलिकुलर इनहेरिटेंस, तो उसमें भी आपने देखा होगा कि ओरी होता है, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होता है, तो वहाँ से इसको इनिशिएट करनी पड़ती है, क्योंकि कहीं से भी अगर कट करेगा तो इनिशिएटिंग नहीं होगी। ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन पे जाकर क्या करते हैं, कट करते हैं और वहाँ से फिर क्या है इसके क्लोन बनने स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। मैंने बताया था आपको प्लाज्मिड, प्लाज्मिड यूज करेंगे। प्लाज्मिड मोस्टली किसके यूज करते हैं, सैल्मोनेला टाइफिम्यूरियम के, क्योंकि ई कोलाई का बड़ा आ, मिलता जुलता है, ठीक है। तो इस तरह से अब देखो हर्बर्ट बोयर और कोहेन का एक्सपेरिमेंट आ जाता है। हर्बर्ट बोयर और कोहेन ने क्या किया था, इन्होंने किया था, देखो अभी हमने पढ़ा था हर्बर्ट बोयर के बारे में, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन कट कर ली इन्होंने पीस ऑफ डीएनए का प्लाज्मिड से, ठीक है। मतलब जैसे मान लो ये प्लाज्मिड है, इसमें एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन है, उसको कट कर लिया। अब स्पेसिफिक लोकेशन पे कट कर दिया इसको, ठीक है।
किससे कट किया उसको? डिस्कवरी भी की थी उन्होंने रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की। अभी हमने करा था ना रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज, वही एंजाइम है, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, उस कट पीस को जो है लिंक्ड कर दिया प्लाज्मिड डीएनए से। जैसे कि मान लो यहाँ से उन्होंने एक कट किया पीस और यहाँ से इस वाले में यहाँ पे इसको ज्वाइन कर दिया, यहाँ से हटा करके लाइगेज की हेल्प से, ठीक है। और फिर उसको वेक्टर की मदद से, ठीक है, अब इस वेक्टर की मदद से होस्ट सेल में जो है इंट्रोड्यूस कर दिया। अब देखो वेक्टर का क्या रोल होता है, आपने देखा होगा जब हमने मलेरिया डिसीज वाला चैप्टर पढ़ा था तो मलेरिया का जो पैरासाइट था एनाफिलीज, वो इंजेक्ट कर देती थी मलेरिया पैरासाइट को, है ना। तो वो किसका यूज करती थी, किस किस तरह से यूज होती थी वो, एज ए वेक्टर। तो ये भी वेक्टर इसी तरह का कि इसके थ्रू जो है होस्ट ऑर्गेनिज्म में क्या है ये इंट्रोड्यूस कर दिया जाएगा। तो जो इसमें नहीं थी, जो इसमें नहीं थी जीन, वो इसके मल्टीप्लिकेशन के बाद इसमें जीन आ जाएंगी और हमें डिजायर्ड कैरेक्टर मिल जाएंगे, ठीक है। तो इन्होंने किसका डीएनए ट्रांसफ़र किया था, इनका इन्होंने किया था transferred into the E coli, किसका, इसकी क्लोजली रिलेटेड सैल्मोनियम टाइफीमोरियम का। तो इसने देखा कि जीन अपने आप को कॉपी कर रही है और जो वो डिज़ायर एंटीबायोटिक चाह रहे थे इसमें कन्वर्ट करना, वो आ गई है। तो एक्चुअली में उन्होंने क्या क्या स्टेप फॉलो किए वो हम देख लेते हैं। थ्री बेसिक स्टेप्स थे। Identification of DNA with desirable gene, कि पहले तो ऐसे डीएनए का आइडेंटिफिकेशन करो जिसमें हमारी इच्छा की जो हम जीन ट्रांसफ़र करना चाहते हैं वो जीन हो, ठीक है। फिर उसके बाद introduce the identified DNA into the host, जब हमें डिजायरेबल जीन मिल गई, ठीक है, तो उसे वेक्टर में प्लाज्म वेक्टर के साथ कंबाइन करके उसे होस्ट में डाल दिया। उसके बाद maintenance of introduce DNA of host and transfer the DNA to progeny. अब ये देखा जाए कि जो होस्ट सेल में वो जीन आई है डिजायरेबल, वो रेप्लिकेट करें और अपनी प्रोजेनी में फिर उस जीन को ट्रांसफ़र कर दें। तो ये तीन स्टेप होंगे कि डिजायरेबल जीन चूज़ करो, होस्ट में इंट्रोड्यूस करो और ये उसमें देखो कि वो जो होस्ट सेल है वो रेप्लिकेट कर रहा है, क्योंकि अगर रेप्लिकेट नहीं करेगा उन डिजायर्ड जीन के साथ तो फिर वो आगे जीन नहीं जाएंगी, तो उसका कोई बेनिफिट नहीं होगा। आगे करेंगे टूल्स ऑफ Recombinant डीएनए। तो टूल्स ऑफ Recombinant डीएनए, इसमें है रेस्ट्रिक्शन एंजाइम सबसे पहले बताया था, मोलिकुलर सीजर बोलते हैं इसको, ठीक है, कैची बोलते हैं इसको, मोलिकुलर सीजर, ठीक है। तो ये जो है रेस्ट्रिक्शन एंजाइम, ये रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस है बेसिकली जो है, बेसिकली इसमें ना दो तरह के एंजाइम होते हैं, एक्सो एंजाइम, एक्सो एंजाइम और एंडो एंजाइम। तो रेस्ट्रिक्शन न्यूक्लिय रेस्ट्रिक्शन जो एंडोन्यूक्लिएज है वो बेसिकली जो न्यूक्लियस एंजाइम होते हैं उसकी दो ब्रांचेस होती हैं, एक्सोन्यूक्लिएज और एंडोन्यूक्लिएज, ठीक है। एक्सोन्यूक्लिएज क्या करते हैं बेसिकली, जैसे कि ये एक डीएनए मॉलिक्यूल है तो इसकी स्टार्टिंग एंड से इसको कट करेंगे, और एंडो क्या कर सकते हैं, अंदर से कट करेंगे। तो जो एंडोन्यूक्लियोज है इसका ही फर्दर जो है वो पार्ट्स है, ये रेस्ट्रिक्शन पार्ट्स तो नहीं बोलेंगे, टाइप्स बोलेंगे रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज, ठीक है। जो ये ध्यान रख के काटता है कि उन्हें कहाँ से कट करना है आइडेंटिफाई करके। तो रिकॉग्नाइजेशन सीक्वेंस होता है, स्पेसिफिक बेस सीक्वेंस होता है जिसको रिकॉग्नाइजेशन सीक्वेंस बोलते हैं।
उससे कट करता है। अब देखो ये हिंद टू का मतलब क्या है एक्चुअली में, जब देखो इनके नाम समझना यहाँ से, जो किसी भी इसके नाम रखे जाते हैं ना, तो उसके नाम कैसे रखे जाएंगे, जैसे कि मान लो ये इससे समझाती हूँ इसमें, क्योंकि एक है नहीं इसमें एक नंबर, तो इससे समझाती हूँ। जैसे एस कैरिकोलाई आर वाई थर्टीन है, इसका नाम ऐसे क्या रखा गया, तो जो ये एस कैरिकोलाई है इसको इको आर आई बोलते हैं। इको आर आई कैसे बोलेंगे, एस कोरिकोलाई में का ई जो है, यानी कि इसकी जीनस का पहला पार्ट हमने ले लिया, तो ये हो गया एस कैरिकोलाई ई। और फिर जो इसकी स्पीसीज है इसके दो हम लेटर लेते हैं, तो को हो गया। अब ये जो आर वाई है ये इसका स्ट्रेन है, ठीक है, किस स्ट्रेन से ये कलर्ड होता है, तो वो हमने उसका एक पहला पह, इसका पहला हमने वर्ड ले लिया, इसका लेटर ले लिया हमने, पहला इसका आर ले लिया, और थर्टीन का वन, यानी कि थर्टीन का वन जो है वो हमने कि कौन से नंबर पे ये आइडेंटिफाई हुआ है। अब तक टू थर्टी स्ट्रेन जो है नाइन से जो है नाइन हंड्रेड रेस्ट्रिक्शन एंजाइम खोजे जा चुके हैं। तो इस तरह से जो है हिंद टू होगा। हिंद टू का मतलब क्या है कि जो एच है वो स्टेट, स्टेट किस पे होगा, हीमोफिलस पे, और I N से इन्फ्लुएंजा यानी स्पीसीज से बना होगा, ठीक है। डी इसका कोई जिससे ये डाई होता होगा, ठीक है। और टू क्या है कि वो कौन सी पोजीशन पे खोजा गया है। तो इस तरह से इनके नाम दिए जाते हैं, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस के नाम दिए जाते हैं कि कहाँ से अराइज हुआ ये, ठीक है, इस तरह से दिए जाते हैं। हम आगे चलते हैं, तो ये रिकॉग्निशन साइट से क्या करते हैं, कट कर देते हैं। अब कट कर देते हैं तो, तो हमें क्या मिल जाएगा कि मैंने बता चुकी हूँ। जैसे मान लो यहाँ पर ये हमने बता करा हुआ है कि ये वेक्टर डीएनए है, ये फॉरेन डीएनए है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, ये क्या करता है एंडोन्यूक्लियस, इसकी जो एक साइड है उससे कट कर दिया इसको, ऐसे ही इसको भी इस साइड से कट कर दिया। तो इन ये जो हमारे पास एंड्स बचे हैं ना, इसको बोलते हैं स्टिकी एंड्स। और अब ये इस तरह से कट करते हैं इसको कि पैलिंड्रोमिक सिंड्रोम, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस बन जाए, पैलिंड्रोमिक, पैलिड पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस बन जाए। तो पैलिंड्रोमिक न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस क्या होता है कि ये उल्टा और सीधा पढ़ने पर एक जैसे होता है। जैसे कि देखो यहाँ पर दिया हुआ है टी टी ए, क्या दिया हुआ है, टी टी ए ए दिया हुआ है। तो यहाँ से भी आप पढ़ोगे तो टी टी ए है, और ये कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं। देखो टी के ए आएगा, टी का ए आएगा, ए का टी आएगा, ए का टी आएगा, कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं। लेकिन क्या होते हैं, पैलिंड्रोम, पैलिंड्रोमिक होते हैं, यानी कि इन्हें इधर से पढ़ोगे तब भी सेम है, इधर से पढ़ोगे तब भी सेम है। और फिर उसके बाद डीएनए लाइगेज के हिसाब से हेल्प से ये दोनों आपस में जुड़ जाते हैं, तो हमें Recombinant डीएनए मिल गया। तो ये एंडोन्यूक्लियस क्या काम करता है कि जो रिकॉग्निशन साइट है उससे पर्टिकुलरली इस तरह से कट करता है कि हमारे, हमें जो है दोनों साइड जो है पैलिंड्रोमिक जो है सीक्वेंस मिल जाता है। क्लियर है? आगे चलते हैं। जैसे ये वर्ड का एग्जाम्पल दे रखा है मलयालम का कि अगर हम इसे यहाँ से पढ़ेंगे तब भी वही है और यहाँ से पढ़ेंगे तब भी वही है, यानी इसी को बोलते हैं पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस। जैसे कि एक सीक्वेंस दिया हुआ है कि फाइव टू थ्री डायरेक्शन ये है, लेकिन अगर हम इसे इधर से भी पढ़ेंगे तो भी ये सेम ही होगा। तो ये होता है पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस। स्टिकी एंड हमने कर लिया। उसके बाद क्या हुआ, जब स्टिकी एंड से हमें फॉरेन डीएनए वेक्टर डीएनए में इंट्रोड्यूस हो गया, देखो हो गया यहाँ पर, यहाँ पर हो गया लाइगेज की हेल्प से। यही हमने देखा अभी तक कि ये फॉरेन डीएनए था, ये वेक्टर डीएनए था, दोनों को रिकॉग्निशन साइड पे एंडोन्यूक्लियस ने कट किया, स्टिकी एंड्स बने, स्टिकी एंड से आके यहाँ पर ये जुड़ गया। जब यहाँ पे आके जुड़ गया Recombinant डीएनए, तो देखो इस प्लाज्मिड को ट्रांसफॉर्म कर दिया गया किसमें, नए बैक्टीरिया में, इकोलाई इसने बोला है। अब ये जब नए बैक्टीरिया में इसको ट्रांसफ़र कर दिया तो जो इसका सर्कुलर डीएनए था, जो बेसिकली इसका ट्रांसफरेबल डीएनए था, वो क्या करेगा, मल्टीप्लाई करेगा टू में, और उसके बाद अपनी डॉटर सेल जो है वो प्रोड्यूस कर देगा। और जो हमने Recombinant डीएनए हम बनाया था ये अपनी डॉटर सेल्स में भी ट्रांसफ़र कर देगा, यानी कि डिजायरेबल जीन हमारी जो है आगे ट्रांसफ़र हो गई, और हम यही चाह रहे थे एक्चुअली में। तो ये होता है इसका काम। अब देखो जब डिजायरेबल जीन को इसने दे दिया तो इसको सेपरेट कैसे करा जाए, सेपरेट कैसे करा जाए इसको डिजायरेबल जीन को? क्या हमें पता है कि ये डीएनए है, ये उठा के ले जाओ, तो इसके लिए सिलेक्टेबल मार्कर होते हैं, मार्कर के थ्रू हम पता लगाते हैं। लेकिन उससे पहले आपकी इसमें दिए हुए हैं separation and isolation of DNA fragment, gel electrophoresis की प्रोसेस दी हुई है, तो पहले ये पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद सेलेक्टेबल मार्कर वगैरह पढ़ लेंगे, ठीक है। सिंपल सी प्रोसेस है, बस कट करो, कट करने के बाद डीएनए लाइगेज से जोड़ दो, ठीक है। फिर वेक्टर डीएनए को होस्ट सेल में इंट्रोड्यूस कर दो, और फिर अगर होस्ट सेल मल्टीप्लाई कर लेगा तो इसका मतलब हमारी जो प्रोसेस है वो बेनिफिशियल है, हम जो चाह रहे थे वही हुआ। तो ये देख लो सेपरेशन और आइसोलेशन कैसे किया जाता है डीएनए का। तो ये एक प्रोसेस होती है जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, उसके थ्रू किया जाता है, ठीक है। एक मिनट, इसको सीधा कर लेते हैं हम, ये है पिक्चर की हेल्प से समझते हैं ना। अब इसमें क्या होता है, देखो ये वेल दिया हुआ है, ये, ये जो है ना टिपिकल एगारोज जेल होता है, ठीक है, टिपिकल एगारोज जेल ये हमें सी वीड से मिलता है, ठीक है, सी वीड से मिलता है, सी वीड्स, वीड से मिलता है, ठीक है, सी वीड से एगारोज जेल। तो हम क्या करते हैं, देखो डीएनए जो है वो नेगेटिव होता है, सबको पता है, तो इसमें ना हम एक एनोड लगा लेते हैं, क्या लगाते हैं, एनोड, वो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड होती है, ठीक है। तो अब जब इसको एगारोज में हम डाल देते हैं डीएनए को, और जब हम इसकी प्रोसेसिंग कराते हैं तो क्या होता है कि जो इसके बड़े फ्रेगमेंट है वो वेल की तरफ रहते हैं, और जो स्मॉल फ्रेगमेंट है वो इधर की साइड चले जाते हैं, यानी कि जो एथोड एनोड है वो अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है ना इनको, ठीक है। तो इस तरह से लार्जेस्ट से स्मॉलेस्ट की तरफ जो है ये चले जाते हैं। फिर उसके बाद देखो अब आपको ये ऑरेंज ऑरेंज दिख रहे होंगे, तो इसमें क्या है, इथिडियम ब्रोमाइड डाली जाती है, ये दिखाया हुआ है, इथिडियम ब्रोमाइड डाली जाती है। उसके बाद भी हमें कलर नहीं दिखेंगे, उसके बाद हम इसे यूवी से एक्सपोज कराएंगे तब हमें इसे ऑरेंज कलर दिखाई देगा, ठीक है।
तो इस तरह से हम जो है एगारोज जेल की हेल्प से एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं जेल पीसेस को और फिर उनको कट कर लेते हैं। तो ये जो प्रोसेस होती है जिसमें एगारोज जेल में हम डीएनए को कट करके अलग कर देते हैं, उस डीएनए फ्रेगमेंट को प्यूरिफाई करने के लिए भेज देते हैं। और ये जो जेल में लाने की प्रोसेस होती है ना, उसको बोलते हैं इल्यूजन, कि हमने फ्रेगमेंट को ले लिया फिर हम उसको प्यूरिफिकेशन के लिए भेज देंगे। जेल से ही निकालना होता है बस, बाकी और कुछ तो नहीं करना होता। अब क्लोनिंग वेक्टर्स क्या होते हैं, देखो इसमें भी सिंपल चीज़ है, बस थोड़ा सा एक्सप्लेन करके इसको समझाया हुआ है कि कैसे समझना है। है वही चीज़ कट कॉपी पेस्ट, ठीक है, कट कॉपी पेस्ट। तो इसमें पहले कट कॉपी पेस्ट नहीं होता है, इसमें होता है कट पेस्ट कॉपी, ठीक है। जो हमारे उसमें होता है ना कंप्यूटर में कट कॉपी पेस्ट, इसमें होता है कट पेस्ट कॉपी, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं क्लोनिंग वेक्टर क्या होते हैं, ठीक है। क्लोनिंग वेक्टर का मतलब होता है, देखो अगर हमें एक कॉपी मिलेगी तो उसका कोई यूज नहीं है, है ना, इतने माइक्रोस्कोपिक होते हैं, क्या यूज है उसका। तो हमें नंबर ऑफ कॉपी चाहिए होती हैं, तो वो हम कैसे करेंगे। देखो ओरिजिन ऑफ, अभी सिलेक्टेबल मार्कर मैंने बोला था ना कि करेंगे, आ गया। देखो ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन हमने कर लिया था कि भाई डीएनए की साइड पे कोई एक पॉइंट होगा जिसे हम ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन कहते हैं, वहाँ पे जाके जो है होस्ट सेल में वो जाके रेप्लिकेट करेगा, वहाँ पे हम उसे ज्वाइन करना पड़ेगा, लिंक करना पड़ेगा डीएनए को। तो टारगेट जो होगा हमारा डीएनए पॉइंट वो होगा ओरी, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, क्योंकि यहाँ से ही ना हायर नंबर ऑफ कॉपी हमें मिलेंगी। अब सिलेक्टेबल मार्कर क्या होता है, मान लो ई कोलाई है, ठीक है, अब हमने उसमें कोई ना एक ऐसी जीन ट्रांसफर कराई है, मान लो एम्फीसिलिन हमने कराई है, ठीक है, रेजिस्टेंट, एम्फीसिलिन रेजिस्टेंट जीन जो है, एम्फीसिलिन रेजिस्टेंट जीन हमने इंट्रोड्यूस कर दिया है इसमें। तो देखो जब हम एम्फीसिलिन रेजिस्टेंट जीन इसमें इंट्रोड्यूस कर दिया, तो जब हम इसको ग्रो करेंगे बैक्टीरिया को तो मीडियम में, तो वहाँ पे जो एंटीबायोटिक्स हैं वो सबको मार देंगे, सिर्फ जो ये एम्फीसिलिन रेजिस्टेंट जीन है इसके बैक्टीरिया ग्रो करेंगे कॉलोनी में, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि वही वाले बैक्टीरिया यहाँ पर जिनमें हमने मॉडिफिकेशन की है, एम्फीसिलिन रेजिस्टेंट जीन डाली है, तो इस तरह से ना हमें पता लग जाएगा ये सिलेक्टेबल मार्कर है ये हमारे लिए एक तरह से, ये पता लग गया कि कैसे होता है। कलर से भी करते हैं, क्रोमोटोफोर जो होते हैं वो, वो डाल देते हैं हम, कलर आ जाता है, उससे भी पता लगता है, वो भी सिलेक्टेबल मार्कर होता है। उसके बाद उनकी कॉलोनी साइट, क्लोनिंग साइट बनाई जाती है कि भाई देखो अब ट्रांसफॉर्मेशन हो गई, हमें मिल गई डिजायरेबल जीन, ठीक है, तो उसके बाद क्या उसकी कॉलोनी बना ली। जैसे मान लो मैं अभी बताया था मैंने कि मान लो एक एंटीबायोटिक का पोर्शन कट कर दिया हमने, ठीक है, तो जो एंटीबायोटिक का पोर्शन हमने जहाँ से कट करा और दूसरे को जोड़ा है, मान लो ये एम्फीसिलिन के लिए थी जीन, ठीक है, रेजिस्टेंट के लिए, और हमने यहीं से कट कर दी ये वाली जीन, तो जो एम्फीसिलिन रेजिस्टेंट जीन था वो वाला पोर्शन तो कट गया ना नए पोर्शन जोड़ने के चक्कर में, तो अब ये एम्फीसिलिन रेजिस्टेंट नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से होता है कि वो जो है अब उस तरह के रेजिस्टेंट जीन नहीं है जो हम डिजायरेबल चाहते थे वो तो मिल गया, लेकिन जो पोर्शन हमने कट किया है वो उसके लिए नहीं है। तो ये भी हमें ध्यान रखना होता है कि हम किस साइड को कट करके कहाँ से जोड़ रहे हैं, यही सारी चीज़ें इसमें दी हुई हैं बेसिकली।
ठीक है, अब है इसमें इंसर्जन कैसे किया जाता है, ठीक है, इंसर्जन कैसे किया जाता है, इंसर्जन इनएक्टिवेशन कैसे किया जाता है। तो इंसर्जन इनएक्टिवेशन एक्चुअली में होता क्या है, इंसर्जन इनएक्टिवेशन होता है कि मतलब मान लो कि हमने एक सबस्टांस डाल दिया, अभी बोला ना कि जैसे कि ना हमने एम्फिसिलिन रेजिस्टेंट जीन डाल दी, ठीक है, तो उसको छोड़ करके बाकी सबके लिए क्या होगा, वो रेजिस्टेंट नहीं होगा, सिर्फ उसके लिए रेजिस्टेंस होगा। और अभी मैंने बताया कि मान लो उसने जो कट किया वो एम्फिसिलिन के उस पर ही कट किया, कुछ कुछ और ले लेते हैं, टेट्रासाइक्लिन की साइड पे कट किया तो टेट्रासाइक्लिन के लिए ये रेजिस्टेंट नहीं होगी, तो ये कट होने की वजह से टेट्रासाइक्लिन के लिए अब रेजिस्टेंट नहीं होगी, तो उसको बोलते हैं इंसर्जन इनएक्टिवेशन, यानी कि जो उसकी ऑलरेडी प्रॉपर्टी थी उसको इनएक्टिवेट कर दिया, ठीक है। अब मैंने बताया था ना कलर वगैरह भी होते हैं, तो कलर से भी पहचान लगा सकते हैं कि कलर डालकर उसमें पता लगा सकते हैं कि कॉलोनी किसकी है, कलर के हिसाब से, ठीक है। अब नेक्स्ट करेंगे हम vectors for cloning gene in plant and animals. Plant और एनिमल्स में कौन से वेक्टर्स यूज किए जाते हैं, तो देखो प्लांट और एनिमल्स में जो वायरस होते हैं और बैक्टीरिया होते हैं वो इन्फेक्शन कोज करते हैं। अगर हम उनकी इन्फेक्शन वाली चीज़ को हटा दें, डिसार्म कर दें और फिर हम उन्हें ह्यूमन या प्लांट्स में भेजें, तो इसका मतलब वो जो हमारी डिजायर्ड जीन है उनको मल्टीप्लाई तो कराएंगे, क्योंकि उनका काम ही ये होता है कि मल्टीप्लाई करके अपनी सेना बढ़ानी और फिर बॉडी को ख़राब करना, जो डिसीज़ कोज करते हैं ना। लेकिन जब हम उसे डिसार्म कर देंगे, हम उनकी डिसीज़ के करने वाले हथियार को छीन लेंगे, तभी भी वही करेंगे, लेकिन तब वो हमारा काम करेंगे, हम जो डिजायर्ड जीन चाहते हैं उनको मल्टीप्लाई कराएंगे। तो ऐसे ही प्लांट में एग्रोबैक्टीरियम ट्यूबिफेशियन होता है, एक पैथोजन होता है डाइकोट प्लांट में जो कि ट्यूमर लगा देता है उसकी रूट्स में, ठीक है। लेकिन जब हम इसको डिसार्म करके हम अपने टाइप की जीन उसमें पहुंचाते हैं तो ये काम करता है, ठीक है। ऐसे ही रेट्रोवायरस होता है जो कैंसर के लिए एबिलिटी रखता है ह्यूमन में, ठीक है। तो अगर हम इसकी जो कैंसर एबिलिटी है उसको ख़त्म करके अगर रेट्रोवायरस को कराएंगे तो ये वही काम करेगा बॉडी के अंदर, और जो हम हम डिजायर्ड जीन चाहते हैं उसको मल्टीप्लाई करा देगा। तो ये क्या है, इस तरह से हम इन वेक्टर्स को यूज कर सकते हैं, लेकिन डिसार्म करके, ठीक है। अब कॉम्पिटेंट होस्ट, भाई होस्ट इतना कॉम्पिटेंट भी तो होना चाहिए कि वो झेल ले, ठीक है। तो वो होस्ट में कैसे कराया जाता है, तो इसकी कई प्रोसेस है कि होस्ट में कैसे इंट्रोड्यूस कराया जाता है। एक तो है इसका कि भाई आइस पे रखो Recombinant डीएनए को और ऑर्गेनिज्म को, फिर उसके बाद 42 डिग्री सेल्सियस का हीट स्ट्रोक दो, फिर आइस आइस पे रखो, फिर उसको 42 डिग्री सेल्सियस का हीट स्ट्रोक दो, और ये प्रोसेस बार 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 करते रहो जब तक कि वो जो Recombinant डीएनए है वो ऑर्गेनिज्म में यानी कि बैक्टीरिया में इंट्रोड्यूस ना हो जाए। एक इसका तरीका ये होता है। दूसरा तरीका माइक्रो इंजेक्शन, छोटी छोटी ट्यूब्स में भर करके डीएनए होस्ट सेल में डाल दिया जाए, वो जो था ना हमारा Recombinant डीएनए उसको होस्ट सेल में डाल दिया जाए सीधे ही। दूसरा होता है बायोलिस्टिक और जीन गन। क्या होता है ना, गोल्ड और टंगस्टन के ऊपर डीएनए की कोटिंग कर दो जो हमें चाहिए, ठीक है, डिजायर्ड जीन वाला Recombinant डीएनए, और उसको होस्ट सेल में ऊपर बम्बार्डिंग करा दो तो होस्ट सेल के अंदर वो चला जाएगा। बेसिकली हम उन्हें डिसाउंड करके पैथोजन के वेक्टर्स को यूज करते हैं, जो मैंने अभी बताया, ठीक है। अब प्रोसेस क्या है Recombinant technology की, वही है, सब कुछ वही है, बस थोड़ा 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 चेंज कर रखा है।
बेसिकली है वही कट पेस्ट कॉपी। तो प्रोसेस क्या होती है Recombinant technology की? देखो इसकी हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है, तो इसकी हर एक लाइन बताऊंगी मैं। सेवरल स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं उसमें, जैसे कि आइसोलेशन ऑफ डीएनए, पहले डीएनए को अलग किया, उसके बाद fragmentation of DNA by restriction endonuclease, endonuclease से उसको कट कर दिया, उसके बाद isolate a desired DNA fragment, और जो हमें डिजायर्ड डीएनए फ्रेगमेंट चाहिए ना उसको एकदम आइसोलेट कर दिया, अलग कर दिया। उसके बाद ligation of DNA fragment into the vector, फिर उसके बाद वेक्टर में डीएनए लाइगेज की हेल्प से उसको ऐड कर दिया, फिर उसके बाद transferring the DNA, recombinant DNA in the host, फिर होस्ट में Recombinant डीएनए जो होस्ट का, होस्ट में था वो Recombinant डीएनए को ट्रांसफर कर दिया, फिर कल्चर किया होस्ट सेल को लार्ज स्केल पर, और उससे जो हमें प्रोडक्ट चाहिए वो हमने निकाल लिया। यही पढ़ रहे हैं हम शुरू से, यही, ठीक है। तो यही स्टेप होते हैं सारे के सारे। अब देखो आइसोलेशन कैसे करते हैं। देखो अगर हम सेल ले रहे हैं कोई भी, तो उसमें सेल में सिर्फ डीएनए तो नहीं प्रेजेंट होता ना, उसमें सेल वॉल प्रेजेंट होती है, प्रोटीन प्रेजेंट होती है, बैक्टीरिया भी हो सकते हैं। तो हमें चाहिए होता है डीएनए, तो हमें ये सब नहीं चाहिए होता, तो इन सबको कैसे हटाएं? अब ऐसे तो नहीं है सेल वॉल को हटाया निकाल के फेंक दिया, है ना, इतने माइक्रोस्कोपिक होते हैं। तो उसके लिए हम एंजाइम यूज करते हैं, जिसकी लाइजो एंजाइम बैक्टीरिया को मार देता है, सेलुलेज प्लांट सेल को, वॉल को, सेल को नहीं सेल वॉल को मार देता है, किटेनियस फंगस को मार देता है, ठीक है। तो इस तरह से जैसे उनमें प्रोटीन होती है तो प्रोटीनेज एंजाइम होता है, आरएनए के लिए राइबोन्यूक्लिएज एंजाइम होता है, तो उनको डाइजेस्ट कर लेते हैं। बेसिकली जो डीएनए को डाइजेस्ट करने वाला एंजाइम है वो नहीं डालते हैं, तो हमें बेसिकली मिल जाता है डीएन, डीएनए, और उसको हम चिल्ड एथेनॉल में डाल देते हैं और सस्पेंशन बना लेते हैं उसका, थ्रेड लाइक सब सस्पेंशन जो है उसका बन जाता है डीएनए का, ठीक है। इस तरह से हम डीएनए को बाहर निकाल लेते हैं। अब cutting of DNA at specific location, ये मैं बता चुकी हूँ, ठीक है। और एगोरोज वाली प्रोसेस है ना सारी, वो करके हम इसको निकाल लेंगे इल्यूजन के थ्रू, और फिर उसको हम सेपरेट कर लेंगे, ये सारा है, ठीक है। अब पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, ठीक है। इसमें क्या करते हैं कि जो डीएनए पार्ट होता है उसको कट कर दिया हमने, ठीक है, कट कर दिया, हमें स्टिकी एंड मिल गए। अब ये, ये जो हमारा जो काम है ना, ये जब होस्ट सेल में जब पहुंच गया वो, ये पहले वाला काम नहीं है कि भाई जब हम जो है उसको एंडोन्यूक्लियस ने कट किया, फिर उनमें आपस में प्रोसेस हुई, कंबाइंड हुआ, लाइगेज के थ्रू जुड़ा, ये नहीं वाली प्रोसेस नहीं है। ये जब हमारे होस्ट सेल में पहुंच गया उसके बाद ये डीनेचर्ड होगा, उसके बाद एनिलिंग, एनिलिंग होगी और इसकी कॉपी बननी स्टार्ट होएंगी, ठीक है। अब ये मल्टीप्लाई कर रहा है, क्या कर रहा है, मल्टीप्लाई, और एक्सटेंशन करता रहेगा। ये कब तक एक्सटेंड करता रहेगा, जब बिलियंस ऑफ टाइम इसको एम्पलीफाइड किया जाएगा, मतलब बार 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 इसकी क्या है प्रोजेनी प्रोड्यूस की जाएगी। इसे क्या बोलते हैं, चेन पॉलीमरेज्म बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, एम्पलीफिकेशन ऑफ जीन इंटरेस्ट, ठीक है, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन बोलते हैं। यानी कि हमने क्या किया, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन चला दी, और इसमें जो बैक्टीरिया हेल्प करता है वो करता है टैक पॉलीमरेज, यानी कि थर्मस एक्विटिस पॉलीमरेज, ये ना हायर टेम्परेचर पे भी काम कर लेता है। तो डीएनए पॉलीमरेज जो है, इसमें कौन सा डीएनए पॉलीमरेज होता है, टैक।
टैक यानी कि थर्मस एक्विटस पॉलीमरेज और डीऑक्सी राइबो डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड्स के साथ ये कंबाइन करके के एक्सटेंशन करना शुरू कर देता है और बहुत ज़्यादा बना देता है। तो जीन ऑफ इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा बन जाती है, उसको फिर प्यूरीफाई करके डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस से प्यूरीफाई करके उसको फिर उसको जो है मार्केट में ला देते हैं और मार्केट में वो हेल्पफुल हो जाती है। चलो नेक्स्ट करते हैं। Insertion of recombinant DNA into the host cell organism, ठीक है। अब क्या करेंगे, रिकॉम्बिनेंट डीएनए को, ये हम बहुत बार पढ़ चुके हैं कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए जब बनेगा उसको इंसर्ट कर देंगे होस्ट सेल में, और होस्ट सेल में वो आया है या नहीं आया उसके लिए हम सिलेक्टेबल मार्कर यूज करेंगे। जैसे मान लो कि अगर हमने रिकॉम्बिनेंट जी रिकॉम्बिनेंट डीएनए है वो एक जीन बियरिंग करता है एम्फिसिलिन के लिए, तो हम उसी मीडियम में उसको ग्रो करेंगे तो बाकी तो सब डेड हो जाएंगे, जो एम्फिसिलिन रेजिस्टेंट सेल है वो सिर्फ ग्रो कर जाएंगे। तो उसके लिए हम सिलेक्टेबल मार्कर यूज करते हैं और इनको जो एम्फिसिलिन है यहाँ पे वो सिलेक्टेबल मार्कर की तरह यूज हुई है, ठीक है। अब जीन प्रोडक्ट कैसे यूज, ऑब्टेनिंग कैसे करते हैं फॉरेन जीन प्रोडक्ट, हमने कर दिया रिकॉम्बिनेंट डीएनए प्रोटीन बना दिया है, तो बड़ा आसान था, है ना। अब देखो छोटे लेवल पे तो होता नहीं है कि हम ऐसा तो नहीं करेंगे ना कि टेस्ट ट्यूब में ग्रो करा या फिर प्लेट में पेट्री डिश में ग्रो किया और बस यूज हो गया। हमें हाई लेवल पे करना पड़ता है जिसमें हंड्रेड थाउजेंड ऑफ लीटर्स आ जाए, तो उसके लिए ना बायो रिएक्टर यूज करते हैं, ठीक है। इसमें एसिड बेस के लिए, पीएच कंट्रोल के लिए स्टेराइल एयर दी जाती है, फोम कंट्रोल के लिए फोम ब्रेकर है ना, सब चीज़ इसमें मिनिमाइज जो चीज़ें हमें चाहिए होती है ना किसी भी चीज़ के लिए कि ग्रोथ के लिए, बैक्टीरिया की ग्रोथ के लिए, तो वो सब जो है एक ऑप्टिमम अमाउंट में प्रेजेंट होती है, चाहे वो टेम्परेचर हो, चाहे वो एयर हो, चाहे वो पीएच हो। और उसके बाद इसमें बायो रिएक्टर में ना पॉलीमरेज रिएक्शन स्टार्ट होनी शुरू हो जाती है। इसमें ऑप्टिमम टेम्परेचर रहता है, ऑप्टिमम सबस्ट्रेट्स हम डालते हैं, सोल्ट, विटामिन जो नीड होते हैं ना उसमें, जैसे बत, इसमें एक था कि कैल्शियम की प्रेजेंस में भी हम बम्बार्डमिंग करेंगे तो फिर वो इंसर्ट हो जाएगी। तो इस तरह जो रिक्वायरमेंट होती है, जो जिस भी होस्ट की रिक्वायरमेंट होती है उसमें वेक्टर डीएनए इंट्रोड्यूस करने के लिए वो सब चीज़ें यहाँ पर बनती हैं, ठीक है। और वो इस बायोरिएक्टर में जो है प्रोसेसिंग होती है और प्रोसेसिंग होने से पॉलीमरेज चेन रिएक्शन स्टार्ट हो जाती है और बहुत अमाउंट में हमें क्या मिल जाता है, प्रोडक्ट मिल जाता है, बहुत अमाउंट में हमें प्रोडक्ट मिल जाता है, है। फिर उस प्रोडक्ट को हम इकट्ठा कर लेते हैं और उसके बाद हम उसको क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं, प्यूरिफाई करते हैं। तो ये जो सारी जो प्रोसेस होती है ना प्रोडक्ट मिलने के बाद उसको मार्केट तक ले जाने के लिए कौन-कौन सी प्रोसेस होती है, उन सबको हम डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेस बोलते हैं। यानी कि प्रोडक्ट को लैब में बनने से लेकर के मार्केट में ले जाने तक के बीच में जो जो प्रोसेसिंग होती है ना, सेपरेशन की, प्यूरिफिकेशन की, फिर उस पर ट्रायल किया जाता है, ये सारी हम बोलते हैं डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेसेस, ठीक है। तो ये चैप्टर हो गया है ख़त्म, बड़ा आसान सा चैप्टर था। I hope आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। So like, subscribe and share. Thank you.